नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आलोग स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपनी ही यूटूब चैनल आलोग स्प्लॉग पर दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं क्रोटन को लेकर कुछ जरूरी क्वेस्टेंज जो बार-बार मेरी वीडियो पर पूछे जा रहे थे उनके आंसर लेके आया हूँ क्रोटन एक ऐसा पौधा है जो एक और्नामेंटर प्लांट की लेस्ट में आता है और इसे अक्सरी लोग जो है अपने घर के इंडोर में या फिर आउट डोर में शेमी शेड में लगाना पसंद करते हैं बहुत सारी वराइटी जाती हैं एक दो वराइटी हो तो सायद उंगलियों पर गिन कर बताई जा सके इनकी इतनी सारी वराइटी आपको देखने को मिलेंगी कि आप उनको काउंट करने बैठेंगे तो सायद पूरा दिन विज जाए क्रोटन की कुछ वराइटी मेरे गार्डन के अंदर भी हैं जैसे कि यह अभी आपके सामने जो है यह गोल्डन डर्स्ट क्रोटन के नाम से जाना जाता है ग्रीन कलर की इनकी पत्तियों के उपर यलो कलर कई चीटे जो होते हैं वो देखने में बड़े ही जादा प्यारे ल होता है उसके पतों पर भी ग्रीन और यलो मार्क्स होते हैं और यहां पर आपकी यह वाली जो वराइटी है इसके पतों पर भी आपको ग्रीन के उपर यलो मार्क्स जो है वो देखने को मिलेंगे मार्क्स क्यों कम है यलो चीटे इस पर आपको ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं इस वाली वराइटी के उपर इस पर कम क्यों है इस चीज को भी जो है इसी वीडियो के अंदर डिस्क्स करेंगे क्योंकि है क्या कि काफी ज़्यादा क्वेश्यन जो है इस चीज को लेकर भ बिल्कुल जो है पौधा मेरा जो है वो पतियों से खाली हो चुका है मरने की का गार पे हैं तो सबसे पहली चीज जो मैं आप लोगों को नोटिश करवाना चाहूंगा कि जब भी आप जाए नसरी और वहां से आप क्रोटन का पौधा लेकर आए तो मिट्टी सबसे पहले उस या फिर आपको यह पौधे जो है लाल कलर की मिट्टी जो आती है पूने वाली उसके अंदर लग कर मिलेंगे यह भी मेरी जो है वो दो अलग अलग वरैटीज है इनके पत्ते बहुत ही ज्यादा कलर फुल है और यह दोनों जो है मेरे फैविरेट प्लांट है मेरे गार्ड छूकर देखने पर जैसे कि है क्या यह रूट बॉल है यहाँ पर यह गमले के अंदर की मिट्टी दिख रही ऐसे ही रूट बॉल भी आपकी होगी जैसे अभी आपको यह जो मिट्टी दिख रही है इसको अगर आप इस तरीके से पोड़ेंगे तो यह हाथ में लगेगी न जो लाल मिट्टी होती है उसको इजली जो है आप पहचान सकते हैं वो इट के जैसे बिल्कुल कठोर हो जाती है जैसे ही उसका पानी जो है थोड़ा सूकता है और अगर ज्यादा पानी आप दे देते हैं तो जब ओबर मौशर को होड़ कर लेती है तो वहां पर भी समस्या आ इसा कीजिए हलंकि इस बार भी बरसाद भी काफी ज़्यादा जिला रही है यह उमेद बिल्कुल नहीं थी कि इस बार बारिस का कुछ ऐसा हाल होगा तो बारिस के समय में आप जाए वहां पर जब आप पौधो को लेकर आएगा तो उसको जो है आप पानी के अंदर रूड बॉल पूरी धीली हो जाए उसकी मिट्टी तो धीरे धीरे करके ऐसे यहां नीचे से पकड़ कर आप हिलाते रहे हिलाते रहे हिलाते रहे है मिट्टी जब निकल जाए सारी तो नई मिट्टी बनाकर जो है रिपोर्ट कर दीजिए अब मिट्टी बनाने में भी आपको इस परसेंट सेंड लेना है 50, 30 और 20 का रिशिया लेकिन अगर आपके यहां की मिट्टी को ज़्यादा ही चिकनी हो मतलब चिकनाहट मिट्टी के अंदर ज़्यादा हो तो आप वहां पर 40 परसेंट गार्डेन सोयल लीजिए 30 परसेंट आपकी सेंड लीजिए और 30 परसेंट कमपो रहेनी चाहिए तो आप जो है ग्रे कलर वारी जो शैंड आपकी आती है उसी का इस्तमाल आप कर सकते हैं बारिस हमारे हां हलकी हलकी हो रही है पौधे इंज्वाय कर रहे हैं बारिस को तो है क्या कि आप इस तरीके से मिट्टी लेकर आपने पौधों के लिए मिट्टी को तैयार कीजिए हां एक चीज जो रूट रॉट की समस्या आती है उससे निपटने के लिए आप महीने में एक बार पानी में अच्छा सा फंजिसाइट घोलिए कोई और रिपोर्ट करते समय भी अगर आपके पास ट्राइकोडर्मा हो या फिर जो है आपके पास साफ का महीने में एक बार जो है पानी में घोल कर पतो पर भी अच्छे से स्प्रे कर लीजिए और जो है मिट्टी के अंदर भी दे दीजिए पौधों के अंदर कोई नुक्षान नहीं होने वाला है अगली जो समस्या आती है वो आती है ओबर वार्टरिंग से बहुत सारे लोग ब परसंद होता है कि वो रूट रॉट होकर मर जाए पानी आपको तभी देना है जब मिट्टी को आप चेक कीजिए चेक करने के बाद आपको यह लगे कि आपकी मिट्टी के अंदर नमी नहीं है अगर नमी ना हो तो आप पानी दे सकते हैं अन्यथा जो है आप बेट जब मिट्टी आपकी सूख चाहे उसके बाद ही पानी दीजिए अब जो सबसे ज़्यादा कोश्यान आता है कि मेरे पौधों मेरे क्रोटन का जो पौधा है गोल्डन डेस्ट का उसके उपर यलो टेक्श्यर बहुत कम है आप वाले पे जादा है तो मैं आप लोगों को दि तो मैंने इसको स्टैंड पर जो है वो थोड़ा शेडी पोश्यर में डाल दिया था और उधर ग्रीन नेट भी लगी हुई थी तो इस वज़ाय से जो है धूप चंचंकर ही इसको मिल रही थी इस वज़ाए से इसको इसके उपर यलो जो कलर है यह कम आया है तो पत्तों का जो कलरफुल नेचर है वो आपको प्रोटन के अंदर किसी यह चीज से नहीं मिलेगा सिफ लोकेशन आप इसकी जो है वो ना बार-बार चेंज कीजिए और ना ही बहुत जादा शेडी अरिया में रखे मतलब आपको ऐसी जगह पर रखना है जहां पर अच्छी सी बाले का तरीका क्या है? पिंचिंग. मैंने अपने पोधों की पिंचिंग जो है वो की थी जब पोधा ये एक सिंगल ब्राइच से निकल गई यहाँ हौई ब्राइचे और अभी इस पिंच कीया है। मैं आप लोगों को दिखाता हूं यह देखिए यह इसका पिंचे जहां से मैंने-पिंच किया है वो अला भाग है और फिर देख़िए साईट से कितनी सारी नए ब्रांचेज एक दो और नीचे से भी तीन मतलब कई सारी नई ब्रांचे जिसके अंदर निकलाई तो पिंचिंग करके घना बना सकते हैं इसके लिए भी कोई खात देने की जरुवत नहीं है बाकि इसके फर्टिलाइजर को ऊपर भी मेरी अलक्षे विडियो है वह आप लोग जाकर देख सकते हैं फर्टिलाइजर में आपको कुछ नहीं देना है एक बार आपको जुलाई में कंपोस्ट देना है स्वरी फर्वरी मार्च में देना है एक बार जुलाई में देना है और एक बार सेप्टेंबर में बाकि लिए फटिलाइजर जब आपने बाकी पौधों के लिए बनाई है तो इसको भी देते र कर दो.